जहिन दोस्तों श्वागय थापका हमारी यूट्यूब चैनल इलनी बिद्रगेश में आज का टॉपिक जो हम लोगों पढ़ना उसका नाम है प्रिशाशन और NCIT की स्रीज जो हम लोग पढ़ रहे थे और सामाजी के और राजनेतिक जीवन अर्थाथ NCIT पॉल्टी की स्रीज क eled okay का ऐसकर बिनादेरी की स्रीज को हम लोग को पढ़ना है और ये पड़्यों के लीए मैं पूरी बिस्तित ब्याक्था करके पढ़ाओंगा इसलिए आराम से आप सुन्दे चलेंगा हो सकते तो कॉपी कलम लेकर बैटेंगा बेसक आपने हमारा नोटस लियाउँ अपने PIT class में नोट सबको प्राप्त हो चुके होंगे फिर भी INCIT है तो INCIT को INCIT के तरफ पढ़ना पढ़ेगा पहला पंचाइती राज बौस्ता के बारे में मैं कुछ बता दू लिएकि पंचाइती राज बौस्ता को हम अस्थानी शरकार भी कहते हैं इसे क्या केते हैं इंध्यें से सुनेगए कि इसमें अंतर भी बताएंगे जोराड़ रिपन था लाड़ड रिपन ये वैसराय था भारत का और इसको ही माना जाता है और भारत में पंचायती राज का जो जनक है वो बलवंत्राय मेता माना जाता है पंचायती राज का जनक बलवंत्राय मेता भारत में और अस्थानी शरकार लॉड रिपन याद रिखेगा अगर लिखना चाहिए तो लिख लीजेगा यहाँ पर आपको साथ दिख रहा होगा लॉड रिपन और ऐसे मैंने पढ़ाया भी आगी में पढ़ा दूँगा यह 1880 से लेकर 24 तक थे तो 55 राज भुस्ता के बारे में या बात आप लोग जानते रहेगा अस्थानी सरकार का जो शंबंध करा को टॉपिक में पंचाती राजवस्ता पढ़ना इसके बाद हम लोग नगर निगम के टॉपिक को पढ़ना है एक ही दिन में तो सब खतम नहीं हो पाएगा ठीक है फिर जो अस्थानी सरकार पर किसी भी देश में लोकतंद्र की जो पहली होती है वही माननि जाती है आप इसे लोकतंद्र का प्रथम अस्तर भी कहते हैं जो स्थानी सरकार होती है लोकतंद्र की पहली क्याते है कि हम हम हमीं में से कुई चुना जाता हम भी प्रत्यपर राड़ा मिलता है किसमें अस्थानी सरकार資 Hierlya से भागिदारी होती है वैंसे हम अस्थानी आपको सुक्ता को खतम करते हैं क्लास को और आगे बढ़ाते हैं चलिए बिना देरी किये आप फटा-फट जुड़िये और एक बात ध्यांदीजेगा आप जो लोगों ने अभी टेलिग्राम पे नहीं जुड़े होंगे वैसे उमीद करते सब जुड़े होंगे तो आप उसक टुक पेच इस्टाग्राम फ्यूटर एलेनी भी दुर्गेश है ओन्लेंग क्लास की नोट्स घर बैठे प्राप्त करने के लिए 63063 डैवल 4367 वैसे पैट क्लास के लिए लेकिन फिलहाल अगर आपको ये वीडियो मिल चुकी हो कहीं से तो आप इसे ओन्लें क्लास में जो शबी वैसको की माने जो अठारा वर्स की आयू पूरी कर चुके हो उन्हें क्या कहते हैं वैस कहते हैं ये बात याद रखेगा जो अठारा साल की आयू पूरी कर चुके हो हो सकता है उसमें सिर्फ एक गाउं हूं या एक से जादा भी गाउं हो सकते हैं मनि किसी भी ग्राम ग्राम शभाक के नाम से जानते हैं ठीक है कोई भी विक्ति जिसकी उम्र 18 वर्स हो या उससे ज्यादा हो उसे वोट देने का भी अधिकार प्राप्त हो तो आपको पता हो न चीए हमारे देश में वैश्क मता अधिकार है माने ऐसा कोई भी भारत का नागरिक जिसकी उम्र 18 व होता है यह बात हमी और आप सभी को जानते रहना चाहिए अच्छे से समझते रहना चाहिए क्योंकि यहां आपसे के लिए कुछ महत्वपन चीजे थी जो मैंने आपको आराम से ब्याख्यात्मक रुप्षे पढ़ा दिया अब देखिए यहां पे कुछ अन्य चीजें हैं जो आपको जाननी है कि ग्राम सभा एक पंचाय छित्र में रहने वाले सभी वैश्कों की शभा होती है कोई भी विक्ति जिसकी उम्रे ठारा वर्सा उससे चाहदा हो उसे वोट देने का अधिकार प्राप्त हो जिसका नाम गाउं की मद्दाता सुचीमो वह ग्राम सभा का शदश्य भी होता है यह बात हमें और आपको जानते रहना होगा अब यहाँ पर बहुत सारी बात हैं अगर हम इंसियाटी की बात करूंगा अब यहाँ पर अगला एक छोटा सा टॉपिक लिखा है जिसका नाम है कि जैसे मैं हैसे आप से प्रश्न पूल सकता हूं ग्राम हो सकती है क्या आपने कभी ग्रम सभा की पैठ्क में कि ने वहाइं है क्या बात करते हैं आपको ग्रम सभा में क्या अच्छी समस्या आप लोगों कैसे बता रहे थे इन विश्वों पर भी हम क्या कर सकते बच्चों से चर्चा कर सकते हैं क्योंकि यह आपके लिए इसके बारे में जिक्र करना जरूरी था अगला आपके पास छोड़ी सी हडिंग दिखाई दे रही होगी जिस टॉपिक का नाम है ग्राम पंचायत साथ आपको दिख्या होगा ग्राम पंचायत ग्राम पंचायत क्या है इसके बारे मैं आपको बता दू यह ग्राम पंचायत कई वार्ड छोड़ी शट्रों को में बटी होती है प्रते एक वार्ड का एक अपना प्रदेंदी चुनता है जो वार्ड पंच के नाम से जाना जाता है जिसे हम वाड़ पंच कहते हैं वाड़ पंच मेरी बात को ध्यान समझेगा एक ग्राम पंचायत जो उती वो में बटी होती प्रत्य यहाँ नाम से रिख नालम होता है उसके साथ ऑनचायद छेटर के लोग मिलकर सरपंच को चुनते हैं इसके साथ जो पंचायत के लोगों ते मिलकर किसको सरपंच को चुनते हैं किसे वे फिर सरपंच को चुनते हैं किसको चुनते हैं सरपंच को चुनते हैं फिर सरपंच जो होता है पंचायत का मुखिया होता है सरपंच क्या होता है जो सरपंच होता है वो क्या होता है वो पंचायत का मुख्या भी होता है वाड़ पंच और सरपंच जो नों मिलकर ग्राम पंचायत का गठन करते हैं और यह पांच साल के लिए होता है कितने दिन के लिए होता है यह जाद रखेगा यह पांच साल के लिए होता है यह भी आपक सचु का चुनाओं नहीं होता है और सरकार द्वारा नियुक्त होता है सचु का काम होता है यह कौन सचु पंचायत का सचु कि पंचायद सच्यू उम्मीद करता हूँ यहां तक के टॉपिक आपको समझ में आ चुका होगा अब हम और थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ने के बाद अन्य तथ्थो पर भी यहां से चर्चा करेंग आप चाहत इस किंसोड अपने पास सुरचित रख लें करवाना होता है ग्राम पंचायद का ग्राम सभा ही ग्राम पंचायद के काम को स्विक्रति देती है जो ग्राम सभा होती है वही क्या करती है ग्राम पंचायद के कामों को स्विक्रति देने काम करती है तभी पंचायद अपना काम करका तभी क्या होता है पंचायद जो होती ह वो अपना काम कर पाती ये बात आप लोग अच्छी तरह से समझ लीजेगा यहां से कोई दिक्कत नहीं होगी देखिए ग्राम पंचाइट जो होती है ये पूरे गाउं के हित को हित में निस्पत चुरूप से काम कर सके इसमें ग्राम सबा की महत्पूर भूमका होती है ग्रा ग्राम सबा की बैठक में ग्राम पंचाइट अपनी योजना लोगों के सामने रखती है जब ग्राम सबा की बैठक होती है तो ग्राम पंचाइट क्या करती है लोगों के सामने अपनी योजनाय रखती है ग्राम सबा पंचाइट को मनमाने धंसे काम करने से रोक सकती है साथ सब्सक्राइब करते हैं और इसके बारे में बच्चों से हम चर्चा कर सकते हैं और आप इस बारे में सोचिए हम आगे थोड़ा सबरते हैं यहां तक मैं उम्मीद करता हूं आपको सब्सक्राइब के काम की बात करें पहले ग्राम पंचायत में हमने देखा नीमी तुरुप से बैटाक होती है उसका काम उसके छित्र में आने वाले गहोंक में विकास कारेकरम लागू करवाना होता है ग्राम पंचायत के काम को सुकृती देती है तभी पंचायत अपना काम करवाने के लिए बनाती है यह समिती है जैसे आ अधि हम सम्हां पंचायत के काम जो परिच्छा में बार बार पूछ जाते हैं लेखिए ग्राम पंच्छायत क्या होते हैं शड्को को मरमत करवाना लाली नाल्यों का निर्माल करवाना ये ऐसे महत्वपूर्द टॉपिक है जो परिष्छा में पूछ लाजाता है इसे कौन सा ग्राम पंचयात कार है कौन सा नहीं है तो सड़क नाली स्कूल भवन पानी की सुरोतों अनसाजने को प्योग के भाउनों का निर्माल कराना और उनका रख रखाव करना अस्थानी कर लगाना जैसे गर पूछ दिया जैं मेला में जो टक्स लगता है मेला कर तो काउं को लोग हैं उन्हें योजनाय देना सरकार की जो योजनाय आती है उन्हें लोगों को बताना उन्हें अप्लब्द विच्छ में करते हैं क्यों कि मैं आपको पहले बताया जब में नोट्स लिया होगा तो इस क्लास को भी पूरा अंदता का राम से पढ़ लीजएगा यह किने आपके कॉंसर्ट जो है पूरी तरह से क्लियर हो जाएंगे ठीक कोई डाउट यहां से किसी को नहीं है अब यहां पर हम आगे देखेंगे कि ग्राम पंचायत के आमदनी के सु दोन बचा जाता है वह भी ग्राम पंचायत कर लगाती है जो रास उससे प्राप्त होती है वह उसके अमदनी का स्रोथ होता है फिर है कि विखिन सरकारी विभागों देवारा त्वारा जो योजनाय चलाए जाती है और उस योजना से मिलने वाली जो राशी होती है ठीक मिल मिलने वाली क्यों लगा जाने वाले कर मिलता फिर बिभिन सरकारी विभागव दौर चलाएगी युजुनाओं की रासी जुनपद जुला पंचाथ दौर आती है फिर हम देखेंगे कि बिभिन सरकारी भागव दौर चलाएगे युजुना की रासी जुनपद जुला के लोग ही उसे चुनते हैं यह बात आप जानते रहेगा शमुदाय के काम के लिए मिलने वाला दान तो यह था ग्राम पंचायत के आमदनी के सुरोच जो उपर हमने बता दिये अब यहां पर कुछ की पॉइंट है जो आप हमें परिच्छा के दिश्ट को देखना है पहला की दूसरा अस्तर होता है विकास खंड का क्या होता है ग्राम पंचायत के बाद दूसरा अस्तर विकास खंड का इसमें जनपद पंचायत या पंचायत शमित क्याते हैं एक पंचायत समीति में कई ग्राम पंचायत होती है पंचायत समीति के ऊपर जिला पंचायत है जिला परि कुछ अन्य चीजों को जानेंगे, पढ़ेंगे, शमझेंगे और उमीद करते हैं यहां से आपकी 72 नोर्स भी बन जाएगी दिखें हमने देखा कि पंचायत की पहले होती ग्राम पंचायत ग्राम पंचायत को हमने अच्छी तरह से समझा दिया और आपको साथ समझ में आगया होगा ग्राम पंचायत क्या होती है तो फिर पंचायती राज विवस्ता में लोगों की भागेदारी की और दोस्तों पर होती है ग्राम पंचायत पर दूसरा जो अस्तर आता है यह पहला स्तर हो गया उसके उपर दूसरा स्तर आता है अगर हम इस दूसरा स्तर की बात करें तो यहां पर विकास खंड की बात होती है क्या होती है विकास खंड इसमें इसे जनपत पंचायद भी कहते है इसे क्या कहते है जनपत पंचायद या इसे पंचायद समित कहते है विकास खंड, जनपत पंचायत या पंचाय समिती खहते हैं एक पंचाय समिती में कई ग्राम पंचायते होती है एक पंचाय समिती जो होती है उसमें कई ग्राम पंचायते होती है ये बात याद रखेगा तेकर पंचाय समिती में इसमें कई देखे अगर यहां एक है तीसा है यह हो गया ग्राम पंचायत, अब इसकी उपर बढ़ेंगे, यह हो गया जनपत पंचायत, विकास खंडे पंचायत समीती, तो इसमें एक से ज्यादा होगी रहां, पिर इसकी उपर जुआएगा, वह हमारा क्या होगा जिला पंचायत जिला यह तीसरा स्थर होता है यह थर्ड अस्थर होता है जिला परिशत एक जिले के अस्थर पर विकास योजना पराती है यह जिले स्थर पर क्या करती है विकास की युजना बनाती है पंचायत समिति की मदद से जिला परिशत सभी पंचायतों में जो पंचायत समिति होती है यह प समझेगा पंचायत समर्द्धी की मदद से सभी पंचायतों में आवंटित राज्ती की वितरण की वीऊस्था करती हैं कॉन जिला पिरिस्थ या पंचायत इनके सहाईता से सहोरिको क्रती हैं शमिदान में दिये हुए निदेशों के आधार पर देश के हर पंचायाज से जुड़े कानून बनाए है इसलिए पंचायाज समधित कानून हर राज में कुछ अलग-अलग हो सकती है इसके पीछे विचारधार है कि अपने गाओं विवस्था में लोगों की भागेदारी बढ़े इसका सबसे बड़ा कारण है अपने गौह के विकास में लोगों के जो भागेदारी बढ़े और उन्हें अपने आवाज उठाने का ज़्यादा मौका मिले तो यह हमारी जो topic थी वो NCRT के आधार पर मैंने इस तत्यों को ब्याख्या कर दिया उमीद करते हैं यहां तक आपको topic जो थी वो पूरी तरह से समझ में आ चुकी होगी अब मैं कुछ और key point आपको बताना चाहूँगा उमीद करूँगा आप उसे copy column पे लिखते चलिएगा ठीक है उसके बाद तब हम लोग जब आगे चीजों को पढ़ेंगे तो वहाँ पर आपका जो concept है और अच्छी तरीके से clear हो जाएगा वैसे यहां से आप लोग को मुमीद करता हों कि समझ में आ चुका होगा कि ग्राम पंचायत क्या थी ग्राम पंचायत समीत का काम क्या क्या था ठीक अब मैं दुबारा आपको थोड़ा सा यहां पे आपका ध्यान खीचना चाहूँगा ताकि आपका concept जो था वह और अच्छ की तरीके से किलियर हो जाएं तो चलिए यहां तक आपको समझ में आचुका होगा तो आगे की सिरीच भी और आपको जैसे समझ में आएगी अम छोड़ी हेडिंग राता चलना हो ठीक है तो लिखेंगे आप लोग ठीक है तब तयार हो जाएगे चलिए अब हम लोग यहीं बनाते चलेंगे लिखते चलेंगे अस्थानी सरकार क्या लिखेंगे में आप यह नाम से भी जानते हैं अगर अस्थानी सरकार की हम बात करें तो जो अस्थानी बाते हैं इसका विकास भारत में मानोसब्यता की विकास के साथ साथ समझा जाता है कि धिर Sicher मानोसब्यता का विकास हुआ त्यों तो अस्थानी सरकार का भी होता गया प्राची nutr काल में दख भारत में पशिक अपड़ सामराज की असथानी परशासन में सबसे आधर्स भरस्ता माने जाती ए किसकी देखा जाbir थो दच्छिण भारत में कहां पर जाद झाת भारत में कि सकी च्छोर की यह काफी महत्य पूड एक चो फास था जो चोल सामराज था कि इनकी जो अस्थानी प्रशाषन सबसे आदर्स बहुस्ता थी अस्थानी प्रशाषन जो इनका था लिखते चलेगा अस्थानी प्रशाशन की आदर्स ब्वोस्ता थी आदर्स ब्वोस्ता था माना जाता है चोल सामराज के तहट जो अस्थानी सरकार को केंद्री सामराज से पूर्ण स्वायत प्राप्त था ठीक है अस्थानी सरकार के जो प्रत्निधियों के लिए एक अस्पष्ट नीती बना जाती है जिसमें उनकी योगिता कारपडाली सुरूप का एक आदर सुरूप में प्रस्तूत किया जाता है फिर आगे चल कर देखेंगे कि भारत के मद्यकाल में अस्थानी सरकार के विकास म पर धर्म वो उनकी करपड़ाली का प्रभाव पढ़ा किसका धर्म का और उनकी कार्य प्रणाली का इनका प्रभाव मद्यकाल में किस से पड़ा अस्थानी सरकारों पर पढ़ना शुरू हो गया फिर आधुनिक में आते आते ब्रिटेस समराज के तहद अस्थानी सरकार में विकास प्रक्रिया की शुरू आध हुई थी अगर फिर आगे देखें लॉड रिपन ये काफी 284 तक यह भारत का वायसराय भी रहा था और इसे अस्थानी सरकार का भारत में जनक माना जाता है अस्थानी शरकार का अस्थानी सरकार का भारत में जनक वायसराय लाड रिपन को माना जाता है यह बात आप लोग को मैंने उपर बता दिया था ठीक लाड रिपन ने अस्था इसलिए लाड रिपन को अस्थानी शरकार का जनक माना जाता है यह आपके परिच्छा के लिए सबसे ज्यादा महत्तों पूर्ण आधनी क्यूग में सुतंता के उपरांत अस्थानी प्रशासने विकास में तेजी आई और समिधान में पंचायत वन नगरपालिका के महत्त को समझा गया फिर आगे चलके हम लोगों देखा कि समिधान में पंचाती राजव्योस्त वन नगरपालिका इन दोनों को भी समझा ग सब्सक्राइब कर लें अब हम लोग फिर से लिखेंगे हेडिंग अस्थानी सरकार का श्रवधानिक रूप हेडिंग मना के लिग लिजेगा अप लोग कि अस्थानी कि रैटिंग थोड़ी सी गड़बड़ है शरकार का श्रवधानिक रूप यह मारी हेडिंग हो गई अब इसमें बहुत सारी की पॉइंट आज लिखना है जो आपके लिए महत्तुपूर्ण होगा ठीड़ी अब यहाँ पे पहली बात है कि भारत में श्रवधान में अस्थानी प्रसासन के शोरूप का असपश्ट उलेक आपको म यह अनुशे चालेज्जों समधान के भागचार नीतन देशक सिधान के अंतरगत आता है इसमें राज्य ग्राम पंचायत का गठन करेगा राज्य क्या करेगा ग्राम पंचायत का गठन करेगा यह लिखा क्या लिखाए कि जो राज्य है ग्राम पंचायत का गठन करेगा ठिक फिर आगे देखेंगे भारत के समिधान में फिर आगे देखेंगे फिर भारत का जो समिधान है इसमें अनुच्छेद 243 कि एश है कि ओ तक पंचायतों का अंच्छेद रखा गया है और फिर अंच्छेद 43 पी से अगर उसके बाद यह तो यह पंचायत हो गया फिर अगर नगर पालिका की बात करें तो नगर नगर पालिका की बात करें तो यह अनुच्छेद 243 पी से 243 जड जी तक है ठीक है यहां तक यह आपके लिए हो गया अब हम और आगे दिखते ही हो गया नगर पालिका यह हो गया ग्राम पंचायत ठीक और यह हो गया और यह जो दोनों यह यह दोनों अगर हम यह पे अगर यहां पर इन दोनों भाग के बारे में हम बात करें इनके बारे में तो ये समिधाने पंचायत तीराजबोस्था नगर पालिकाग जो प्राधान है ये इग्रावी अंसुची और बारावी अंसुची में लिया गया है ये एक नमबर आपका त्यार हो गया ठिक और ग्रावी अंसुची तीरावी अंसुची जोड़ा गया इसके पंचायत में 29 विशे लिखे गये अगर ग्राम पंचायत की बात करें तो इसमें कितने थे 29 विशे थे 29 विशे का प्रावधान किया गया जबकि 12 वी अंसुची जो थी 12 वी में 14 संदान संसदन के दौरा जोड़ा गया था इस अंसुची के तहत नगरपालिका के लिए 18 विशे कितने 18 विश्यव का प्रावधान किया गया यहां पर 29 विश्य था यहां पर क्या था ठारा विश्य यह दो की पॉइंट आपके परिच्छा के लिए महत्वपूर्ण हो गई यहां से आपके परिच्छा में प्रश्ण आएगा तो गलत नहीं होगा किलियर फिर आगे हम लोगों ने इसके बाद का जो किलियर था वह भी मैं आपको यहां पर कर दूं कि समधान के पंचायत का प्रावधान था यह राज सुची का विश्य है यह कौन सा है यह राज सुची का विश्य है और इसमें राज सरकार कानून बना सकती है इसलिए आपने देखा होगा पंचायत राज व्योस्ता में अलग-अलग राज्यों के लिए थोड़े बहुत नियम आपको देखने को अलग-अलग मिल सकते हैं और भारत में तीन अस्तार है जो जिशें बलवंत्रा है महता इसके लिए जनक माना जाता है पंचायत रिवोस्ता 33 है ग्राम पंचायत उसके ओपर विकास फिर जिला पंचायत या जिला समीति इसके मैंने बूपर पढ़ा दिया था जो नगर पालिका के तहत नगर पंचायत नगर समीति नगर पालिका का शोरूफ है वह हम लोग आगे पढ़ेंगे तो यहां तक उमीद करता हूं कि आप लोग को जो कॉंसेट था वो पूरी तरह को अगली बार जब पढ़ें तो मिला कर पढ़ें दोनों को मिलाने का मतलग नगर पालिका और ग्राम पंचात इन सभी को दोनों तत्थों को मिला कर कंप्यार करके पढ़ेंगे ताकि इंसियाटी के जो सुरीज है वह आप क्यों हमारी अच्छी तरह स्तयार हो जाए पेट क अगर अब ही तक आप नहीं जुड़ोंगे तो दुर्गेश सर्च करेगा बीना इस्पेस के इलनी भी दुर्गेश पे डिस्केप्सर मुस्की लिंक है फेस्बुक पेज इस्टाग्राम ट्विटर यूटूब इलनी भी दुर्गेश पे जुड़े रहेगा शाती सांथ घ काम आज इसलिए अपने पास रचित रखेगा तो बहुत-बहुत धन्यमाद इसाटी की सीरीज भी मैंने आपको पढ़ा दी अगर आपके मन में कोई प्रेशन आ रहा हो कोई डाउट आ रहा हो तो बीना किसी भी समस्या का आप हम से सीधा-सीधा पोस्ट रखते हैं कि मेरा को समयधानिक दर्जा कब प्राप्त हुआ कमेंड करके कमेंड सक्षन माव इसका जवाब दीजेगा हमें आपके जवाब की प्रतिच्छा रहेगी बहुत-बहुत धन्यवादा सभी का बेस्ट आफ लक जय हिंद जय भारत